इस धर्ती पर ऐसी कई जगहे मौजूद है जो अपने आप में अजीबों गरीब बातों के लिए जानी जाती हैं जिनका रहस हमेशा लोगों को चौकाता है ऐसी जगहों में सबसे ओपर है मेक्सिको का चिव आहुआ रिगिस्तान लगवग बंजर्स इस जगहा पर जाते ही सारे लेक्ट्रोनी गैजट्स इमेडियेटली काम करना बंद कर देते हैं रेडियो फ्रिक्वेंसी भी पूरी तरह बेकार हो जाती है कमपास किस्वी सर्फ गोल गोल घूम कर रह जाती है इस रहस्माई जगह को जोन आफ सैलेंस के नाम से जाना जाता है जोन आफ सैलेंस से लगवग 25 मील की दूरी पर आबादी वसी हुई है वहां तमाम सुभधाएं हैं लेकिन जोन आफ सैलेंस लोगों की पहुँच से दूर है यहां ना तो कोई होटल है और ना ही किसी का आना जाना इसकी वज़ा है इस जगह पर मौजूद मिश्टरी स्थानी लोगों का मानना है कि इस जगह पर दूसरी दुनिया के जीव एलियन्स रहते हैं जिस वजह से इस जगा पर किसी भी प्रकार का संपर्क नहीं हो पाता है। सन 1970 में अमेरिका द्वारा छोड़ी गई एक मिसाइल इस जगा पर आकर बेकाबू हो गई और क्रैस हो गई। इस घटना के दोरान पहली बार इस जगा को खोजा गया था। वज्यानिकों के लिए इस मिसाइल का बेकाबू होकर इस जगा पर क्रैस होना एक हैरान कर देने वाली घटना थी। उन्होंने इस घटना के तुरंद बाद ही एक विससग्यों की टीम को इस जगा पर घटना की इन्वेस्टिगेशन करने के लिए भेज दिया। जब इन्वेस्टिगेशन कर रही टीम इस घटना इस तेल पर पहुँची तब उनकी हैरानी का कोई ठिकाना नहीं था। यहां पहुँचते ही उन सभी के पास मौजूद कैमपस और इलेक्ट्रोनिक गैजट्स ने काम करना बंद कर दिया। कमपस के सुई तेजी से गोल गोल घूमने लगी। उन्हें यह बात काफी अजीब लगी। उन्होंने इस जगा के रहस को जानने के लिए इस जगा रिसर्च शुरू कर दी। कुछ सुरुवाती रिसर्च के बाद उनका मानना था कि यह जगा एक तरह का डार्क जोन है जहाँ पर टीवी सिगनल्स, रेडियो, सौर्ट वेव या सेटेलाइट सिगनल्स तक नहीं पहुँच पा रहे थे। इस रिसर्च के बाद विसेसग्यों ने इस जगा को नाम दि जिसके कारण यहां सारी गैजिट्स काम करना बंद कर देते हैं, हाला कि इस जगा पर मैगनेटिक पावर का सोर्स क्या है, यह बात आज तक रहस बनी हुई है।